ध्याइनो परम गुहिय ज्यान श्री भगवान ने कहा ए अर्जुन चुंकि तुम मुझसे कभी ईश्या नहीं करते इसलिए मैं तुमें यह परम गुहिय ज्यान सथानभूती बतलाऊंगा जिसे जानकर तुम संसार के सारे क्लेशों से मुक्त हो जाओगे यह ज्यान सब विज्याओं का राजा है जो समस्त रहस्यों में सरवाधि गोपनिय है यह परम शुद्ध है और चुंकि यह आत्मा की प्रत्क्ष नभूती कराने वाला है अतहय धर्म का सिभान्थ है यह अविनाशी है और अत्यंत सुखपूर वक्स संपन्न किया जाता है यह परंतब जो लोग भक्ती में शद्धा नहीं रखते वे मुझे प्राप्त नहीं कर पाते अतहवे इस धोते जगत में जन्म अम्रत्यु के मार्ग पर वापस आते रहते हैं यह संपून जगत मेरे अवजक्त रूप द्वारा व्याप्त है समस्त जीव मुझे हैं किन्तु मैं उन्में नहीं हूँ तथापी मेरे द्वारा उत्पन सारी वस्तुएं मुझे में इस धिद्ध नहीं रहती जड़ा मेरे योग ऐश्वर्य को देखो यद्यपी मैं समस्त जीव का पालग हूँ और सर्वत्र व्याप्त हूँ लेकिन मैं इस विराठ अपिद्ध का अंश नहीं हूँ क्योंकि मैं स्रष्टी का कारण स्वरूप हूँ जिस प्रकार सर्वत्र प्रवहमान प्रबलवायू सदय वाकाश में स्थित रहती है उसी प्रकार समस्त उत्पन प्राणियों को मुझ में स्थित जानो एक उन्ति पुत्र कल्प कांत होने पर सारे प्राणी मेरी प्रकृती में प्रवेश करते हैं और अन्य कल्प के आरंब होने पर मैं उन्हें अपनी शक्ती से उन्हें उत्पन्द करता हूँ संपूर्ण विराज जगत मेरे अधीन है यह मेरी इच्छा से बारं बार सुतह प्रकट होता रहता है और मेरी ही इच्छा से अंत में वनश्ट होता है ये धनन जय ये सारे कर्म मुझे नहीं बांध पाते हैं मैं उदासीन की भाती इन सारे भोतिक कर्मों से सजय विरक्त रहता हूं एक उन्ते कुत्र यह भोतिक प्रकृती मेरी शक्तियों में से एक है और मेरी अधिशता में कारे करती है जिससे सारे चर तथा अचर प्राणी उत्पन्न होते हैं इसके शातन में यह जगत बारंबार सजित और विनश्ट होता रहता है जब मैं मनिश्य रूप में अवतरित होता हूँ तो मूर्प मेरा उपहाद करते हैं वे मुझ परमेश्वर की दिव्व सभाव को नहीं जानते जो लोग इस प्रकार मोहगरस्थ होते हैं वे आसुरी तथा नासिक विचारों के प्रतिया क्रश्ट रहते हैं इस मोहगरस्थ अवस्था में उनकी मुक्तियाशा उनके सकाम कर्म तथा ज्यान का नुशीलन सभी निश्वल हो जाते हैं वे पार्थ मुहमुद महात्मा जन जैवी प्रकृति के संदक्ष्ण में रहते हैं वे पूर्टाह भक्ति में मग में रहते हैं क्योंकि वे मुझे आदी तथा विनाशी भगवान के रूप में जानते हैं ये महात्मा मेरी महिमा का निश्य कीर्थन करते हुए जड़ संकल्प के साथ प्रयास करते हुए मुझे नमस्कार करते हुए भक्ति भाव से लिरंतर मेरी पूजा करते हैं अन्ये लोग जो ज्यान के अनुशीलन द्वारा यग्या में लगे रहते हैं वे भगवान की पूजा उनके अद्वय रूप में विविद रूपों में तथा विश्वय रूप में करते हैं किन्तु मैं ही कर्मकांड मैं ही यग्यत पितुरों को दिया जाने वाला तरपन आउशधि जिव्य धनी लिही अगनी तथा आहुति हूँ मैं इस ब्रमान का पिता माता आश्रय तथा पिता में हूँ मैं ये शुद्धी करता तथा ओंकार हूँ मैं रिगवेद सामवेद तथा यजवेद भी हूँ मैं ही लक्षे पालन करता स्वामी साक्षी धाम शरनिस्थली तथा त्यंत प्रिय मित्र हूँ मैं सृष्टी तथा प्रलय सबका आधार आश्रय तथा अविनाशी बीज भी हूँ हे अर्जुन मैं ही ताप प्रदान करता हूँ और वर्षा को रोगता था सलाता हूँ मैं अम्रत्य हूँ और साथ शात्मरत्यू भी हूँ आत्मा तथा पदात दोनों मुझी में हैं जो वेदू का ध्यन करते तथा सोमरस का पान करते हैं, वे स्वर्ग ताप्ती की गवेशना करते हुए अप्रिट्यक्ष रूप से मेरी पुजा करते हैं। वे पाप कर्मों से शुद्ध होकर इंद्र के पवित्र स्वर्गिक धाम में जन्म लेते हैं, जहां वे देवताओं का सानंद भोगते हैं। इस प्रकार जब वे वित्र स्वर्गिक इंद्रिय सुप को भोग लेते हैं और उनके पुन्य कर्मों के फल शीन हो जाते हैं, तो व जो लोग अनन्य भाव से मेरे दिज्जे सरूप का ध्वान करते हुए निरंतर मेरी पूजा करते हैं। उनकी जो आवशकताइं होती हैं उन्हें मैं पूरा करता हूँ और जो कुछ उनके पास है उसकी रख्षा करता हूँ। जो एक मास्तर भुकता तथा स्वामी हूँ अधर जो लोग मेरे वास्तविक दिज्जे सरुभाव को नहीं पहचान पाते वे नीचे गिर जाते हैं। जो देवताओं की पूजा करते हैं वे देवताओं के बीच जन्म लेंगे। जो पितरों को पूछते हैं वे पितरों के प जो भूत प्रेतों की उपासना करते हैं, वे उन्हीं के भीच जन्म लेते हैं और जो मेरी पुजा करते हैं, वे मेरे साथ निवास करते हैं यली कोई प्रेमतथा भक्ति के साथ मुझे फट्र, फुष्क, स्ववल या जल पधान करता है तो मैं उसे स्विकार करता हूँ एकुंति पुत्र तुम जो कुछ करते हो जो कुछ खाते हो जो कुछ अर्पित करते हो या दान देते हो और जो भी तपस्य करते हो उसे मुझे अर्पित करते हुए करो इस तरहे तुम कर्म के बंधन तथा इसके शुभा शुभफलों से मुक्त हो सकोगे इस सन्यास योग में अपने चित्त को इस्तिर करके तुम मुक्त होकर मेरे पास आ सकोगे मैं नहीं किसी से द्वेश करता हूँ नहीं किसी के साथ पक्षपात करता हूँ मैं सबों के लिए संभाव हूँ किन्तु जो भी भक्ती पूर्वक मेरी सेवा करता है वह मेरा मित्र है, मुझ में इस्तित रहता है और मैं भी उसका मित्र हूँ यदि कोई जगन्य से जगन्य कर्म करता है किन्तु यदि वह भक्ती में रत रहता है तो उसे साधू मानना चाहिए क्योंकि वह अपने संकल्प में अडिक रहता है वह तुरंत धर्मात्मा बन जाता है और इस हाई शांती को प्राप्त होता है ये कुंति पुत्र निदर होकर घोशना कर दो कि मेरे भक्त का कभी विनाश नहीं होता है ये पात जो लोग मेरी शरण गहन करते हैं वे भले ही निम्न जन्माइस्त्री वैश्य तता शूत्र क्यों नहों वे परंधाम को प्राप्त करते हैं फिर धर्मात्मा ब्रहमनों भक्तों तराज रिश्यों के लिए तो कहना ही क्या है अतर इस शनिक दुख में संसार में आ जाने पर मेरी प्रेमा भक्ति में अपने आपको लगाओ अपने मन को मेरे नित्य चिंतन में लगाओ मेरे भक्त बनो मुझे नमस्कार करो और मेरी ही पूजा करो इस प्रकार मुझे में पून से अतलीन होने पर तुम लिश्यत रूप से मुझे को प्राप्त होगे